पूराज हम करने जा रहे है प्रिंसिपल ऑफ डिवीजन ऑफ वर्क तो यह पहला प्रिंसिपल क्या कहता है डिवीजन ऑफ वर्क डिवीजन वर्क बने डिवाइड से तो यहां वर्क को डिवाइड करने की कोई बात चल रही है तो यह प्रिंसिपल के कहता है कि डिवाइड कर आपको क्या करना है हर एक employee को हर एक individual को सरफ एक unit देना है यानि पूरा ये जो काम था ये किसी एक employee के हाथ में नहीं देना कि जो छुटे-छुटे unit से न ये एक-एक unit जाकर एक-एक employee को आपको दे देना है या फिर resign कर देना है और ये resign करना कैसे है गाम उनकी capabilities को देखकर उन इसमें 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 बहुत सारा काम होता हा है ठिक है बीजादहिं बनाने का देखो इक-एक employee हे वह बहुत अच्छे से कट करता है तो इसको बोला तुम सारा काम बहुत काटने का तुम समाल लो दूसरा employee हे जोईन इसको पहले से बहुत एक्सपीरियंस है जोड देगा वो टेवल वेबल सब बना देगा कील वील टोक के तो काम इसको दे दिया थोड़ है उसको काम दे दिया पॉलिश का उसनेघ्र कोम पूरे जो आपका वर्फ था न उसको अमने डिवाइट कर दिया चोटे-चोटे यूनİ क्योंकि पूरा वर्क कैसे divide कि एप्टोंटेशन को देखाए उनकी कई नzungौ की साइंटिस्स का काम को या ना तो अगर इंप्लोई की कौलिफिकेशन को देखकर काम दिया जाए उनको तो इससे के काम में बहुत speciality आती है specialization आता है second point is और क्या positive effect होता है इसमें improves efficiency अभी efficiency कैसे improve होती है अगर if one employee perform one type of job again and again he will become expert अगर एक employee बार बार एक ही job को करेगा तो क्या होगा वह expert हो जाएगा उस काम में अगर आप देखिए आप है किसी भी chapter को या कोई भी topic आप बार बार उसे read करत होते हैं तो होते हैं आपको भी वह बहुत अच्छे से learn हो जाता है तो जब एक employee किसी एक काम को बार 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 पर perform करता है तो वह भी expert हो जाता है उस काम में अभी इस principle में कहा है consequences of valuation of this principle अगर हम इस principle को follow नहीं करते हैं तो उसकी क्या consequences हो सकते है lack of efficiency efficiency बिलकुल नहीं आती है क्योंकि कोई employee कभी कोई काम कर रहा है कोई employee कभी कोई काम कर रहा है है तो mistake के बहुत chances होते है resources waste होने के बहूत chances होते हैं जैसिकि मैंने या furniture का काम दिया था, तो furniture में क्या होगा और जिसको wood cutting आती है उसको मैं polish को नेकल दे दे रही ह। में पॉलिश वाले को वुड काटने का कम दे रही हूँ तो पॉलिश वाला में भीूड काटने में गलती कर दे ऊपर नीचे नाप कर दे हैं नाinde पता लगे उसका एक जो एक एग चोटा हो एक वड़ा हो गया है घ्र हो चैन सब्सक्राइघा है ना तो जो है प्रिपीट हो सकता है